नमस्ते फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? आई होप आप सब ठीक होंगे और घर पे होंगे। दोस्तों, आज हम यह ओल्ड ब्लाउज पीस का यूज़ करके बहुत ही यूज़फुल सी और जो नए नए सीख रहे हैं उसके लिए थ्री बहुत ही यूज़फुल चीज़ बनाएंगे। वैसे तो ये घरेलू महिला के लिए भी बहुत ही उपयोगी है जो घर पे रहती है और किसी को भी बाहर जाना है उसके लिए भी उपयोगी है। तो सबसे पहले मैंने साइड में से ब्लाउज को कट कर लिया है। देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ से कट कर लिया है। कट करने के बाद हम स्लीव्स को कट कर लेंगे। इस तरीके से दोनों स्लीव्स को हमें कट कर लेना है, ऐसे अलग से निकाल लेना है। अब देखिए दोनों स्लीव्स को हमने निकाल लिया है। अब जो लेस लगी है वहाँ से मैं कट लगा लूँगी और इसको हमें देखिए यहाँ से थोड़ा सा अच्छे से राउंड शेप दे देना है और फिनिशिंग दे देनी है। और इसी के नाप से दूसरा पार्ट भी हम कट कर लेंगे। कट करने के बाद हमें यहाँ पे स्टिच कर लेना है ऐसे यहाँ से। उससे पहले हमें देखिए ऐसे छोटी सी स्ट्रिप लेनी है और इसे हमें फोल्ड करके स्टिच कर लेना है और इसे सीधा कट कर लेना है पहले और फिर ऐसे फोल्ड करके हमें सिलाई कर लेनी है इसके ऊपर। सिलाई करने के बाद इसे देखिए यहाँ पे एक लुप्स बना लेंगे, सेंटर में लगा देंगे और सिलाई कर देंगे। अब देखिए ये मैंने अपना रुमाल ले लिया है और इसे इसके अंदर इस तरीके से रखना है और प्लेटें लेनी है और सिलाई कर लेनी है। देखिए कहाँ पे, यहाँ पे हमें सिलाई करनी है। तो देखिए ये हमारा बहुत ही प्यारा सा नैपकिन होल्डर रेडी हो गया। सेकंड में हम बनाएंगे ये पीठ का जो बैक साइड का पार्ट है उसे हमें कट कर लेना है। जहाँ पे टक्स भरे हुए थे वहाँ से मैंने कट किया है। आप अपने हिसाब से जितना बड़ा छोटा बना सकती हैं। और देखिए अगर आपको सिलाई करना सीख रही हैं तो इसे छोटी छोटी चीज़ें आप बना के बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें बनाएंगे जो घर में भी यूज़फुल रहेंगी और फिर आपको हाथ भी बैठ जाएगा। तो देखिए ये मैंने कट कर लिया है और इसका मैं आपको नाप बता देती हूँ। तो यहाँ से ये एट इंचीस है और यहाँ से ये फाइव इंचीस है। अब देखिए इसी के नाप से हमें ये ट्रांसपेरेंट सीट कट करनी है, लेकिन फाइव इंचेस से कम, मतलब कि फोर इंचेस हमें कट करनी है। यहाँ से लंबाई उसकी सेम रखनी है हमें। अब हम जिप ले लेंगे एट इंचेस का, उसे उल्टा रखना है और सिलाई करनी है। सिलाई करने के बाद हम यहाँ पे प्रेस स्टिच कर लेंगे।
प्रेस्टीज हो जाए उसके बाद हम जिप के अंदर रनर डाल देंगे। देखिए यहाँ पे हमने प्रेस्टीज कर लिया है और जिप के अंदर रनर भी डाल दिया। अब देखिए इसके ऊपर ऐसे उल्टा रख लेना है और फिर यहाँ से लेके यहाँ तक पूरे सर्कल में हमें स्टिच कर लेना है। ये जो स्क्वायर है उसे अब हम इसे सीधा कर लेंगे। देखिए यहाँ पे मैंने सीधा कर दिया है और ये हमारा रेडी हो गया। इसमें आप अपनी जो सिलाई की थ्रेड्स की रील होती हैं वो आसानी से रख सकती हैं और सारे कलर आसानी से इसके ऊपर दिख सकते हैं। अब देखिए ये जो शोल्डर के पास बचा हुआ था उसमें से हमें क्या करना है, तो मैं यहाँ से जो कपड़ा बचा हुआ है वहाँ से एक सर्कल निकाल लूँगी और दूसरी साइड भी हम शोल्डर में से सर्कल निकाल लेंगे। अब दूसरी साइड है वो भी हम उसी के नाप से कट कर लेंगे। और दोस्तों ये बहुत ही आसान है और यूज़फुल भी है, तो आप ज़रूर ट्राई करना। अब देखिए ये जो अस्तर और जो शिफॉन साड़ी का ब्लाउज पीस है तो उसको हम जोड़ लेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमने सिलाई करके जोड़ लिया है। अब इसे ऐसे फोल्ड करके हमें सेंटर में से कट कर लेना है। तो यहाँ पे हमने कट कर लिया है। अब हम जिप को लेंगे और ऐसी उल्टी रख के सीधा स्टिच कर लेंगे। स्टिच करने के बाद हम यहाँ पे प्रेस स्टिच कर लेंगे। प्रेस स्टिच हो गया है। अब हम दूसरा जो पार्ट है हमारा उसे भी ऐसे उल्टा रखना है और सिलाई करनी है। सिलाई करने के बाद हम यहाँ पे प्रेस स्टिच भी कर देंगे। अब जिप के अंदर रनर भी हमने डाल दिया है और ऐसा छोटा सा लुप्स बनाया है जिसे डोरी बनाई है, इसका लुप्स बना के यहाँ पे अटैच कर लेना है। अब जो दूसरा हमारा सर्कल था इसके ऊपर ऐसे उल्टा रख के पूरे राउंड में स्टिच कर लेना। अब हम इसे यहाँ से सीधा कर लेंगे। अब देखिए ये आप बैग में या किसी में भी लटका सकते हैं और इसमें ईयरफोन रख सकती हैं या फिर आपके जो बटन वगैरह होते हैं वो भी आप इसमें रख सकती हैं। सौ बटन है जो आप स्टिच कर रही हैं और संभाल के रखे हुए हैं तो इसके अंदर आप वो भी रख सकती हैं। आपकी छोटी मोटी चीज़ें इसके अंदर आप रख सकती हैं। ईयरफोन, केबल वगैरह भी, डेटा केबल कुछ भी रख सकती हैं जो आपकी छोटी छोटी चीज़ें होती हैं। तो ये यूज़फुल सी थ्री चीज़ें थी जो आपको पसंद आई है तो आप लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। मिलते हैं ऐसे नए आइडिया के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।